जैश्री महांकाल जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है आपका भारे अभी तक आपने दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल से जुड़ी पहलें कि तनाव से कैसे बाहर आए, डिप्रेशन से कैसे बाहर आए, और जो डिप्रेशन से होने वाली हमारी समस्या है, उन समस्या उसे भी आप कैसे बाहर आ सकते हैं, तनाव किसी भी वक्त हो सकता है और तनाव के लिए कोई खारण होना जरूरी नहीं है, तनाव पून होती है तनौ में वो हमारे दिमाने मन में मस्थिष्ट में होती है न कि कुछ भार होती है हमने कलपनाओं में एक ऐसा संसार घड्ड लिया है जिसे सास्वत सत्य मानकर उसके साथ हम जी रहे हैं और वह संसार पूरा नकारातमक ही अब आध समझG जाएगा जो उस संसार को बदलने की जरूवत है mindset positive रखें सकारत्मक रखें और इर्दगीर्चु चीज़ आप दिमाग में कल्पनाएं कर रहे हैं उन कल्पनाओं को ना करें त्योंकि वो कल्पनाएं कोरी मिथ्या है अगर वो सच होती वो कल्पनाएं तो आप depression में नहीं जाते हैं मन नहीं लगता रात को नीन नहीं आती कुछ करने का मन नहीं होता है और तरह-तरह कि न जाने कितनी सारी परिशानिया उसमें भहसूस खुद करते होंगे तो शायद मैं बया नहीं कर पाता हूँ सबसे पहली जो मैंने आपको clear कर दिया, इस बात का ध्यान रखना है कि आपने कोरी कल्पनाई कर ली है एक ऐसा संसार खुद के इर्दगिर्द घड़ लिया है, तो संसार वास्तविक्ता में है ही नहीं तो उसका basic उपाई है कि उस संसार जो आपने घड़ा है उस संसार से आप बाहर निकले, क्योंकि उस से बाहर निकलेंगे तो बहुत सी समझ जाए, बाहर हो जाएगी दूसरी बात है, सकारत्मक attitude ये सकारत्मक आपको होना हम तोर पर हमें नकारत्मक था, प्यार में धोका हो गए व्याफसाय में लाहानी हो गई उधार बहुत जादा कर्ज हो गया और पारिवारी खाला रिस्तों में खटार ये जितनी भी चीज़े हैं इनकी देन हैं में और इसे मोहमाया भी हम कह सकते हैं उसका एक उपाय है, वो है पहला अब सुलह का रास्ता हमेशा रखे सुलह का रास्ता रखे माफी मांगना मांगना और माफ कर देना दोनों रास्ते अब अपने पास रखे नफा नुकसान न देखे किसी भी चीज़ में और चो तीसरी बात कि जो लोग आपको थोपना चाहते हैं पर भी आपको ध्यान नहीं देना चाहिए हमें सबका हिट चाहिए आपका भी सामने वाले का भी यह भावना अगर शुद्ध होगी तो आपको भी डिप्रेशन में नहीं चाहिए यह दो रही जितने भी आपके टेकनिकल प्रोब्रम्स होती उनकी लिए बात ही अब बात हम करना चाहिए कुछ बैसिक जो आपको ध्यान रखना चाहिए और इससे कई बार आपको बहुत फाइदा होगा यह पहली नमबर दिक बात अब अपने आपको व्यस्तर रखें व्यस्तर हो मस्तर हो दूसरी बात अपने मन में किसी प्रकार की भविश में आने वाली चीजों की कल्पनाएं न करें वो कल्पनाएं आपको दुखी करेंगी आपको नेगेटिविटी में डालेंगी तीसरी बात ओर थिंकिंग ज्यादा सोचना बंद कर दें जो ज्यादा सोचेंगे तो नेगेटिविटी बढ़ेगी और नेगेटिविटी बढ़ेगी तो बैसिक सी बात है कि हम नकारत्मकों के डिप्रेशन में जाएंगी चोती बात है इश्वर का इसमरन करें मंदिर जाए दर्शन करें जो भी आपके इश्ट देउता उनके नाम लें उनका जब करें यह बहुत ही सबसे बेसिक हैं पाचवी बात है हमेशा अपने माइंड सेटप को पोजूट्व रखें सहज रहें सरल रहें बिनम्र रहें क्रोट से दूरी बनाएं अगर अच्छा लगों लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करें जैश्री महामकार